आपके पास vivo y200 है, 200 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ambient light effect kaise set कर सकते हैं अपने फ़ोन में। किनारे किनारे पे जो लाइट जलती है ना, तो इनकमिंग कॉल या फिर आपको नोटिफिकेशन में चाहिए तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, स्क्रॉल कर लेंगे, आपको यहाँ पे dynamic effect का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। Ambient light effect पे आप क्लिक कर लेंगे और आप चाहो तो इसको कस्टम टाइम भी कर सकते हो कि कब ये स्टार्ट होना चाहिए, कब ये एंड होना चाहिए। ठीक है, जैसे स्टार्ट होने का टाइम क्या होना चाहिए, आ, सुबह नहीं, आ, दस बजे से लेके और एंड टाइम रात के ग्यारह बजे तक, सॉरी पीएम कर लेंगे इसको और ओके कर लेंगे। सुबह दस से रात के ग्यारह बजे तक का टाइम मैंने सेट कर लिया। अगर म्यूज़िक के लिए चाहिए तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। म्यूज़िक का ड्यूरेशन, डिस्प्ले ड्यूरेशन ये रहेगा वन मिनट, आप चेंज कर सकते हैं और एप्लीकेशन ऑन कर सकते हैं जिस चीज़ पे चाहिए। और यहाँ पे, अ, ऐसे करके म्यूज़िक पे साइड साइड में इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट आपका ये वाला है, तो यहाँ पे साइड में इस टाइप से देखने को मिलेगा किनारियों पे। ठीक है, ये हो गया म्यूज़िक के लिए। इनकमिंग कॉल के लिए चाहिए तो इसको ऑन कर देंगे और यहाँ पे आ, आपकी जब इनकमिंग कॉल आती है तो इस टाइप से कुछ शो करता है साइड में इफ़ेक्ट्स। आप इसके कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। इसको अप्लाई कर देंगे तो देख सकते हैं इस टाइप से आता है। और ये हो गया नोटिफिकेशन के लिए। नोटिफिकेशन के लिए आप ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन पे आपको ambient light चाहिए, तो उसे ऑन कर देंगे। और अगर सब पे चाहिए तो ऑल ऐप पे क्लिक कर देंगे तो सारी एप्लीकेशंस पे ambient light देखने को मिलेगी। और लाइट इफ़ेक्ट कैसा होना चाहिए नोटिफिकेशन का, इस टाइप का या फिर ये वाला, तो ये अलग-अलग स्टाइल के हैं, आप सेलेक्ट कर लेंगे और अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो ये है ambient light की सेटिंग। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।